ठीक है जी, इसमें अब हम ऐसा करेंगे कि अपना पहला Convolutional Neural Network जो है उसे डिज़ाइन करेंगे। मैं आपको कुछ निटीज एंड ग्रिटीज इसकी समझाऊंगा और आपको ऑब्वियसली काफ़ी क्वेश्चंस भी होंगे, फिर हम मिलके इसे देखेंगे कि किस तरीके से CNN जो है वो काम करता है और कैसे हम हमें इमेज डिटेक्शन का पता चल जाता है, डाटा नॉर्मलाइज इमेजेस में कैसे किया जाता है ये आपको बताया जाएगा। आपको ये बताया जाएगा कि इमेज डिटेक्शन के दौरान पिक्सल्स कैसे देखे जाते हैं, रीशेप कैसे किया जाता है डेटा को, और जो मैं किनारों की बात कर रहा हूँ वो कैसे हमारे लिए हेल्पफुल साबित होते हैं। Let's start this. Okay, तो मैं कोडिंग वन बाय वन नहीं कर रहा, मैं डायरेक्टली आपको कोड दिखा रहा हूँ एंड आई एम होपिंग कि आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें पता हैं। जो मेन चीज़ है वो मॉडल डेवलपमेंट और डेटा नॉर्मलाइजेशन की आनी है, वो मैं आपको वहां पर रुक के बड़ी डिटेल में बताऊंगा। But other, other than that हमने काफ़ी चीज़ें जो हैं वो ऑलरेडी की हुई हैं। ठीक है, okay, let's start. Convolutional neural network CNN के नाम से मशहूर है। अगेन TensorFlow की लाइब्रेरी हम यूज कर रहे हैं और PyTorch भी यूज कर सकते हैं। There are many other libraries as well, but now we are focusing on TensorFlow. By the way, TensorFlow की लाइब्रेरी आपके लिए deep learning के एल्गोरिथम के लिए नूरानी कायदा नहीं जैसे होता जब आप स्टार्ट स्टार्ट में अरबिक जुबान सीख रहे होते हैं, तो साइकिट लर्न वैसे थी Machine Learning में, deep learning के एल्गोरिथम के लिए TensorFlow ऐसे है कि आप थोड़ा सा एडवांस लेवल पे आ गए हैं। मतलब वो तीसवें पारे से पीछे को बच्चे पढ़ना स्टार्ट नहीं करते, वो चीज़ आ गई है। रीज़न ये है कि deep learning के अंदर अगर आपको TensorFlow पे कमांड हो जाती है तो आप deep learning के बादशाह हो सकते हैं। बट सारी बात है, कमांड लेने के लिए काम भी करना पड़ना है। ऐसा नहीं है कि आप बैठे हैं deep learning, मुझे आ गई है deep learning, सुबह को सोए उठे, कैसे आई है जी, ख्वाब में आई है, वो deep learning नहीं है, वो कुछ और आया है। सो deep learning के लिए आपको इसको मास्टर करना पड़ेगा। तो कोडिंग के मास्टर करने के लिए बेहतर ये होता है प्रैक्टिस करें। और ये मैंने खुद से कोडिंग करके प्रैक्टिस करके आपके सामने लेके आऊँ। सो हम कुछ गलतियां जानबूझ के छोड़ी हुई हैं जस्ट टू टेल यू कि कैसे वो गलतियां रिजॉल्व करनी है। Let's start. Import TensorFlow at TF हमने कर लिया। TensorFlow से कैरास भी निकालनी है। मैंने आपको पहले दिन बताया था कि कीड़ास जो है TensorFlow के साथ मिल गया था बड़ी देर से, क्योंकि ये गूगल बैक्ड है लाइब्रेरी, इस वजह से TensorFlow अच्छी है। By the way, now comes the assignment आपके लिए। Why should we use TensorFlow rather than using PyTorch? PyTorch और TensorFlow में क्या डिफरेंसेस हैं, आपको बड़ा डिफरेंस बता देता हूं। TensorFlow is backed by Google and PyTorch is backed by Facebook. ठीक है, आप बाकी डिफरेंसेस देखिएगा। PyTorch अगर किसी और ने खरीद ली हुई तो मुझे भी बताइएगा, अच्छी बात है, मेरे नॉलेज में भी इजाफा होगा, बट यू कैन सी।
केरास को TensorFlow के साथ मिला दिया गया था क्योंकि TensorFlow को पता था मैं अकेली कुछ भी नहीं हूँ, मेरे मुकाबले में केरास आ रहा है और गूगल और बड़ी बड़ी कंपनियां यही काम करती हैं कि जो कंपनी नहीं उठने वाली होती है उसे अपने साथ मिला के अपना हिस्सा बना लेती हैं, बिलियंस डॉलर्स में उन्हें परचेज कर लेती हैं और वो फिर काम चलता रहता है। मैटप्लॉटलिब के साथ हम काम करेंगे। सो, हमने डेटा सेट जो लोड करना है वो है हैंड रिटन करेक्टर का डेटा, हैंड रिटन करेक्टर्स हैं ये। हैंड राइटिंग को भी आप CNN के थ्रू आइडेंटिफाई कर सकते हैं। वो पिछले दिनों चैट जीपीटी जब 4.0 आया था, स्टार्ट स्टार्ट में लोगों ने कहा नहीं था कि आप डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन डालें आपको बता देगा कि क्या लिखा हुआ है, अगर आपको याद हो तो। सिमिलरली वैसा प्रोजेक्ट है ये वाला, इसको देखते हैं। डेटा जब भी आपको डाउनलोड करते हैं वो एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन, एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट में ऑलरेडी डिवाइडेड होता है when you are using some libraries. Keras का डेटा सेट हमने एमनिस्ट का यूज किया है, एमनिस्ट, ठीक है। Fashion MNIST and MNIST are two different data sets. एक का नाम है टक, एक का नाम पक। बाय द वे, एक इमेज क्लासिफिकेशन का डेटा है विच इज दिस वन, इस पे भी आज हम काम करने वाले हैं, विच इज फैशन एमनिस्ट। ये वाला जो अब डेटा सेट है this is hand written digits का डेटा, ठीक है। तो हम सबसे पहले इसको लोड करते हैं। इसको लोड करने का तरीकाकार ये है, ये मैं नोटबुक आपको भेज भी दूंगा। By the way chat GPT जिंदाबाद, आप वहां पे जाके लिखेंगे तो आपको ये सारे कोड्स मिल भी जाएंगे। बाय द वे डिस्प्ले किया हमने टेन बाई टेन का एक फिगर और उसके अंदर हमने रेंज बना दी 25 इमेजेस की। 5 के बाद अगली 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 आने लगी हमारे पास image. So at the end हमारे पास ये कुछ इमेजेस जो हैं यहाँ पे प्रिंट हो रही हैं। तो मैंने क्योंकि एक्स ट्रेन और एक्स टेस्ट बड़े वाला यूज किया था, so these this is our data set. अब इमेजेस का डेटा कैसे आपके पास होता है ये मैं पहले आपको समझा देता हूं। एक्स ट्रेन का मतलब है इमेजेस, वाई ट्रेन का मतलब है उनके लेबल्स। तो इसका मतलब है जब आप एक्स की बात करते हैं ना डेटा सेट में, इमेजेस के डेटा सेट में, वो बजाते खुद इमेजेस होती हैं और उनके नामों को हम वाई बोलते हैं। ये भी सुपरवाइज Machine Learning है, लेकिन यहाँ पे डेटा क्या है, इमेजेस हैं। इसी वजह से तो मैंने बोला था कि you will extract features from pixels, ठीक है। समझ आई बात की क्या चल रहा है यहाँ पे? सो पिक्सल से आप फीचर निकालते हैं। Now we will print this thing. यहाँ पे मैंने प्रिंट किया, ये इस, तर, इस तरीके से डेटा दिखता है। 5 है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक्स लेबल के ऊपर हमने ये चेक कीजिएगा, ये हमने इमेज प्रिंट की है और इमेज के नीचे हमने उसका लेबल प्रिंट किया है, ठीक है। तो 5 को 5, 0 को 0, 4 को 4, 1 को 1, इस तरीके से हमारा डेटा सेट है। यानी कि हैंड रिटन डेटा है, फिर उनके नीचे उनके ओरिजिनल लेबल दिए गए हैं ताकि आप ट्रेन करो, बाद में अपना कोई हैंड रिटन डेटा दो तो वो खुद ब खुद प्रेडिक्ट करेगा। That's the aim.
अब हमारे पास इसकी शेप कैसे आती है? ये एक छोटी सी कोडी सी है सिंपली। आप लेंथ अगर देखें एक्स ट्रेन की और लेंथ अगर देखें एक्स टेस्ट की, तो आपके पास इन दोनों की लेंथ आ जाएगी, यानी कि कितनी रोज हैं, यानी कि कितनी इमेजेस हैं। यहाँ पे हमारी रोज जो हैं वो इमेजेस हैं, ठीक है। So we have 60,000 X train and X test 10,000, तो टोटल डेटा हमारा 70,000 इमेजेस का हुआ, ठीक है। यहाँ पे 70,000 इमेजेस का डेटा है और साइज क्या है इमेजेस का? 28 बाय 28 पिक्सल्स। पिक्सल की तो समझ है ना, पिछले लेक्चर्स में आपको मैंने सारा डिटेल में बताया था। तो सिंपली देखने के लिए अगर हम इसकी जीरो इंडेक्स को देखें तो हमारे पास 28 बाय 28 की शेप आ जाती है, ठीक है। अगर मैं एक्स ट्रेन के जीरो इंडेक्स को चेक करूं, अब आगे चलते हैं। अगर मैं एक्स ट्रेन की शेप चेक करूं, वाई ट्रेन की करूं, एक्स टेस्ट की करूं, वाई, वाई टेस्ट की करूं, तो मेरे पास कुछ इस तरीके से आता है। 60,000 इमेजेस हैं एक्स ट्रेन में, 28 बाई 28 की हैं। समझ आ गई बात की? यहाँ पे 60,000 सिर्फ लेबल्स हैं, there is nothing related to 28 by 28, क्योंकि ये वाई है, सही है। इसी तरीके से एक्स टेस्ट में आपके पास था 10,000 28 बाई 28 और फिर आपकी सिर्फ 10,000 लेबल्स। तो आपको ये बात तो समझ आ रही है ना कि कहाँ पे एक वैल्यू, कहाँ पे तीन है, क्यों है, ठीक है। अब एक और आपको यहाँ पे बात बताता हूँ, आप एक चीज मिसिंग नहीं कर रहे यहाँ पे, कलर्स की वैल्यू आरजीबी नहीं है यहाँ पे, है कि नहीं? तो इसका मतलब कुछ मिसिंग है। अब उसको लगाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, because these are not colour images, तो आपके पास कुछ शेप होनी चाहिए उसकी भी। सो वी विल सी कि हम उसको कैसे शेप देते हैं। हम खुद से भी दे सकते हैं शेप डेटा को, कैसे, रीशेप के एल्गोरिथम के साथ, we will see that. But now फिर कहते हैं चलो देखते हैं यार पहली इमेज कैसी दिखती है। मैं इसको यहाँ पे रन करता हूँ, so it, it is a 5 in number. तो अगर आपने इमेजेस को चेक करना हो डेटा कैसा दिख रहा है, तो सिंपली आप लिखेंगे P L T dot I M show X train और उसका जीरो लगा देंगे। अगर किसी ने ओपन सीवी मेरे साथ कोर्स किया था तो दे शुड नो कि आई एम शो का मतलब होता है इमेज को शो करवाना। तो यहाँ पे आप ये नहीं लिखेंगे P L T dot scatter plot या आप कोई और प्लॉट नहीं बनाएंगे यहाँ पे, क्योंकि सारे के सारे फीचर्स और पिक्सल्स की वैल्यू एक जगह पे खुद ब खुद लगी हैं। You can not plot them, वो ऑलरेडी प्लॉटेड हैं तो तस्वीर बनी। अब उससे अगली गेम चल रही है, वो क्या है, शो करवाओ।
वो कहते नहीं है कि कितने पैसे तुम्हारे पास, मेरे पास दस रुपए हैं, शो करवाओ, दिखाओ मुझे। अक्सर औकात जब लोग डिफरेंट किस्म के कामों में मसरूफ होते हैं, यू नो दैट मैं जहां से बोल रहा हूँ, बेट लगाते हैं ना अक्सर औकात दोस्त, ट्रूथ और डेयर टाइप करके। खैर, तो ये मैंने शो करवा दिया। अगर मैं यहाँ पे इंडेक्स चेंज करूं, चार करूं, तो ये मेरे पास चार नंबर पे जो इमेज है वो आ गई है। इंडेक्स चेंज कर रहा हूं मैं, ठीक है। मैं पचपन सौ करके देखूं क्या होता है, एक नंबर इमेज है। मैं पचास हजार पांच सौ करके देखूं, ये इमेज है। तो इसका मतलब साठ हजार तक गेम ऑन है। मैंने सिर्फ पहली इमेज को प्रिंट किया जस्ट टू सी। आप क्या कर सकते हैं, ये कलर आपको नहीं पसंद तो आपकी मर्जी, लेकिन इतना आपको बता दूं ये कलर आपको क्या बता रहे हैं। ये बता रहे हैं कि ये जो पर्पल पर्पल सा कलर है ना, जैसे चाहत फतेह अली खान साहब कहते हैं ये जो झंडा है, तो ये जो पर्पल पर्पल सा कलर है इसके अंदर ये ग्रीन ग्रीन सा कलर है। सो इसका मतलब ये है कि ये जो पर्पल पर्पल कलर है इसकी वैल्यू डिफरेंट होगी, ये ग्रीन ग्रीन की पिक्सल्स की डिफरेंट होगी। टोटल पिक्सल कितने हैं, अट्ठाईस बाय अट्ठाईस, पच्चीस से तीन ऊपर, अट्ठाईस इधर अट्ठाईस उधर, ये पिक्सल्स हैं एक्स और वाई के, ठीक है। वो जो मैट्रिक्स बना था हमारा, जो मैंने आपको बना के दिखाया था, अब वो पिक्सल्स यहाँ पे कुछ और वैल्यू है और ये सारी की सारी सेम, सेम वैल्यू है। जहां पे लाइट कलर होगा वहां पे डिफरेंट होगी, जहां पे डार्क कलर होगा वहां पे डिफरेंट होगी वैल्यू। चलें, आपको नहीं पसंद आया ये वाला कलर, इसको ग्रे में भी प्रिंट कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। और एक्सिस अगर फॉल्स करने आप कर दें, नहीं करने तो ना करें, तो मैं इसको नहीं करता फॉल्स, मैं सिंपल आपको दिखा देता हूँ। So it will look like this, zero से अट्ठाईस, जीरो से अट्ठाईस, और इसका लेवल है पांच ग्रे के अंदर। अब आपको वो ब्लैक एंड व्हाइट और ग्रे किस्म की जो मैंने आपको लेक्चर दिया था कंप्यूटर विजन का, कुछ उसके साथ कोई लिंक बन रहा है इसका? हर पिक्सल की वैल्यू डिफरेंट होगी तो हमें कोई चीज नजर आएगी, जैसे शू का मैंने आपको दिखाया था। Let's look into in a different angle. ये मैंने यहाँ पे एक छोटा सा कोड लिखा है, इसमें क्या होगा, आपके पास इस तरीके से वैल्यू प्रिंट हो जाएगी कोई भी, ठीक है। सेवन है, अगर मैं चाहूं कि हर दफा रैंडम तस्वीर आए मेरे पास, क्योंकि जाहिर बात है बंदा उकता जाता है जस्ट टू शो, जब आप कहीं पे प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, so you can use a library called random. तो वो क्या करता है, रैंडम इंटीजर जनरेट करता रहता है खुद ब खुद, ठीक है। आप बताते हैं जीरो से लेके टोटल जितनी लेंथ है ना साठ हजार, वहां तक रैंडम कोई भी इंटीजर जनरेट करो। नाउ आप देखेंगे तो ये हर दफा रैंडमली आएगा कुछ, just for the presentation purposes. Okay, ये तो होगी शोल मेले वाली बातें। अब चलते हैं मेन बात पे। इमेज का साइज हमारे पास वही है, अट्ठाईस बाई अट्ठाईस, अट्ठाईस बाई अट्ठाईस, ये एक्स टेस्ट है, ये एक्स ट्रेन। नाउ जो अभी चीज मैं आपको दिखाने लगा हूं, ये तो इमेज आपको नजर आ रही है इस तरीके से है। अब इनकी पिक्सल्स की वैल्यू को हम प्रिंट करवा सकते हैं समथिंग लाइक दिस।
ये हैं वो वैल्यूज जो पिक्सल की फॉर्म में हमारे पास आती हैं एक तस्वीर की, ठीक है। और ये पिक्सल की वैल्यू आपको बता रही है कि ये पांच लिखा हुआ है। बाय द वे मैंने तो पहले भी आपको यहाँ पे दिखा दिया, ये पांच ही है, स्टिल ये पांच लिखा हुआ है। आपको जो मैंने बात कही थी, अगर यहां से देखेंगे zero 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 ही है और यहाँ पे डिफरेंट है। कंप्यूटर इन पिक्सल्स को पढ़ता है, इसकी बेस पे डेटा ट्रेन करता है। अब हमारे पास अट्ठाईस बाई अट्ठाईस की तस्वीरें हैं सारी, साठ हजार, साठ हजार की साठ हजार में डिफरेंट सिंबल्स बनेंगे और कंप्यूटर कैसे उनको डिटेक्ट करेगा? Based on these values. अब बात करते हैं कि कंप्यूटर इसको डॉट प्रोडक्ट में कैसे चेंज करेगा। बड़ा आसान है। यहां से थ्री बाय थ्री का आप बनाएं, बन गया, इसको इधर को मूव कर लें, मतलब ये पहले मैंने इधर बनाया, इसकी डॉट प्रोडक्ट फिल्टर के साथ मल्टीप्लाई करके आएगी। फिल्टर एक मैट्रिक्स होता है, वो ऑलरेडी आपके पास पड़ा होता है। दूसरा यहां पे आ गया, तीसरा यहां पे आ गया, ये आगे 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 मूव करता जाएगा। और ये इटरेशन पहले सारी इस साइड पे चलेगी, ऐसे ऐसे चलने के बाद फिर ये ऊपर से नीचे चलेगी, ऐसे जब खत्म हो जाएगी फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर तीसरी दफा यही चीज आपकी इधर से इस साइड पे चल सकती है, चौथी दफा नीचे से ऊपर चल सकती है, और ये हर पैटर्न को डिटेक्ट करेगी। उसका फायदा क्या होगा? उसका फायदा ये होगा कि जो आपकी डॉट प्रोडक्ट बनेगी ना, कभी तो उसकी ये वाली वैल्यू डिफरेंट आएगी, कभी उसकी ये वाली वैल्यू डिफरेंट आएगी। वैल्यू आएगी, जीरो नहीं होगा, लेकिन कभी इसको हाईलाइट कर रहा होगा वो, कभी इसको हाईलाइट कर रहा होगा। तो ये हाईलाइट जो चीजें होती हैं ये आपको किनारे बताती हैं, एजेस बताती हैं, ठीक है। और ये आपके फिल्टर्स पे डिपेंड करता है। ये आपको एनिमेशन के दौरान भी मैं अभी दिखाता हूँ थोड़ी देर में, जैसे हम इसको कोड को फिनिश करते हैं। So these are the values. अब आप गौर करें, ये हमारी जीरो वैल्यू है और ये हमारी रेंज जा रही है दो सौ पचपन के करीब, ठीक है, मतलब दो सौ तिरपन है, ये दो सौ पचपन हाईएस्ट है, ये वाली नहीं कहाँ गई, इसमें दो सौ पचपन हाईएस्ट होगी, दो सौ तिरपन है फिलहाल क्योंकि डार्क कलर नहीं है ज्यादा। तो इसका मतलब जीरो से दो सौ पचपन की बजाय अगर हम डेटा को नॉर्मलाइज करना चाहें तो क्या करेंगे, जीरो से वन में लेके आना है इसे। इसकी रेंज है डेटा की जीरो से, इसकी रेंज है जीरो से टू फिफ्टी फाइव। अगर मैं इसी को जीरो से वन के दरमियान लाना चाहूं तो मैं सबसे बड़ी वैल्यू को उसी पे डिवाइड करता हूं अगर, तो ये वन हो जाएगी।
जीरो को भी 255 पे डिवाइड करता हूं तो ये तो जीरो ही रहेगा, जो होता ही नहीं है ना, जीरो तो स्टार्ट है ना बेसिकली, तो वो नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि ये जितनी वैल्यूज हैं जब इनको 255 पे डिवाइड किया जाएगा इसका एक मल्टीपल आ जाएगा उस फॉर्म में जो पॉइंट समथिंग होगा। फॉर एग्जांपल ये होगा 253 को अगर देखा जाए, अगर मैं इसको कैलकुलेट भी करूं तो हमारे पास अगर 253 डिवाइडेड बाय 255 अगर करें तो ये पॉइंट नाइन नाइन आ जाता है मेरे पास। लेट मी सी, तो ये पॉइंट नाइन नाइन होगा मेरे पास। तो इसका मतलब है कि हमने अगर डेटा को नॉर्मलाइज करना है then we can divide everything by 255, तो इससे हमारा डेटा हो जाएगा नॉर्मलाइज। तो हम इमेजेस का डेटा भी नॉर्मलाइज करते हैं समथिंग लाइक दिस, इस तरीके से मैक्सिमम वैल्यू से डिवाइड कर दिया जाता है। और हमारे पास 8 बिट की इमेजेस ही होती हैं जिसकी वैल्यू मैक्सिमम 258 है, सो वी कैन, uh, 255 है, so we can divide with that number. 8 bit की बात कर रहा हूँ, ठीक है, 10 बिट में वो डिवाइड हो जाती है आगे। सो 10 बिट का तो अभी रोला ही नहीं है ना, जब वहां तक हम पहुंचेंगे सो इट विल बी फाइन। अच्छा, लेट्स डू इट नाउ। मैंने आपको दो चीजें बताई थी, एक तो वो शेप में 1 मिसिंग था या 3 मिसिंग था, ठीक है, यहां पे हमारे पास 1 आएगा। रीजन क्या है, या कलर है या नहीं है, सही है, या 0 है या 1 है, या कलर है या नहीं है। अब यहां पे आ गई शेप, ठीक है, ये हो गया जी आपकी नंबर ऑफ रोज यानी नंबर ऑफ इमेजेस, ये हो गया 28 बाय 28, उसका साइज यानी कि पिक्सल्स वगैरह, and these are the coloured argument. तो हमारे पास ये तीन चीजें मिला के ही एक इमेज को बनाती हैं, 28 बाय 20 मल्टीप्लाइड बाय 1। ये this is giving us information, कौन सी इंफॉर्मेशन, कि आपकी इमेज का साइज क्या है और कितने कलर्स यूज हुए, ठीक है, ये समझ आ गई। इसको बोलते हैं dimension of the image, dimension of the image. जैसे हमारे पास डायमेंशन थी एक्स वाई की डेटा की, ये डायमेंशन है आपकी इमेज की। अगर मैं इसको पिछले डायमेंशन के साथ कंपेयर करना चाहूं, फॉर एग्जांपल मैं बनाता हूं यहाँ पे एक्स और वाई हमने बनाए थे, याद है आपको पिछले डेटा सेट में, ये एक्स वन है, एक्स टू है, एक्स थ्री है, एक्स फोर है और एक वाई है। हम कहते थे जी इसकी डायमेंशन जो है वो छोटी है कंपेयर टू दैट जिसके 24 कॉलम्स हैं फीचर्स के, ऐसे कहते थे ना। तो यहाँ पे क्योंकि हमारे पास फीचर्स जो हैं वो हर पिक्सल है, तो जितनी इसकी डायमेंशन यहाँ पे ज्यादा होगी 28 बाय 28 की, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय, अगर ये 1 है तो ये कम वैल्यू है, अगर ये 3 हो जाए ये 3 गुना ज्यादा हो जाएगी, मतलब 28 मल्टीप्लाइड बाय 28 मल्टीप्लाइड बाय 1। ये मैं ब्लैक एंड वाइट इमेज की बात कर रहा हूं, अगर यही इमेज हमारे पास कलर में हो आरजीबी में, तो इनमें जमीन आसमान का फर्क हो जाना है, मतलब 3 गुना ज्यादा हो जाएगा काम। सो वो जो 3 गुना ज्यादा काम है ये हाई डायमेंशन डेटा को शो करता है। सेइंग दैट कलर्ड इमेजेस की डायमेंशन हाई होती है, उनकी प्रोसेसिंग में टाइम भी ज्यादा लगेगा। अगर आप कहते हैं फोर के इमेजेस ले लूं मैं, बस फिर 6 साल बैठे रहेंगे। बात समझ रहे हैं जो मैं बताना चाह रहा हूं यहाँ पे? जो कंप्यूटेशन का चक्कर है, अगर कोई बंदा कहे कि 28 इतनी इतनी मुन्ने मुन्ने तस्वीरें क्यों ली हैं, भाई उसकी वजह है 60,000 तस्वीरों को एनालाइज करना इजी काम नहीं है। सो इसका मतलब है कि अगर आप इसको 280 बाय 280 भी करेंगे तो आपका 10 गुना टाइम ज्यादा लगना है। जो बंदे फोर के एनालाइज करने के लिए सोच रहे हैं ना, पर फिर सुपर कंप्यूटर घर में बनवा लें अपने एक कमरे में। So these are the things you need to be careful जब आप बड़े डेटा पे काम करें। अब ये ना काम कीजिएगा अपने हाथ की लिखी हुई तस्वीरें चेक करके ट्रेन करने बैठे हैं और वो एचडी में खींची हुई हैं, फोर के में बनाई हैं तस्वीरें, चार, अ, उनतालीस सौ समथिंग करके उसकी डायमेंशन आ रही है, फिर आप कह रहे हैं यार ये पहली तस्वीर ही नहीं र-, चल रही। सो इसके पीछे ये डायमेंशन का चक्कर होगा। By the way, so these dimensions help you to understand कि आपका क्या सीन चल रहा है। हमारे पास ये 1 की वैल्यू नहीं थी, हमने क्यों ऐड की? क्योंकि बिकॉज वी नो यार ये ब्लैक एंड व्हाइट के अंदर है, हमारे पास कलर्ड इमेजेस नहीं है। अगर आरजीबी की वैल्यू होती then we will divide by, we will multiply it by 3। Okay जी, ये मैंने इसको रीशेप किया। ये सिंपली आपकी रीशेप का एक जो कमांड है वो यूज करके आप इसको एक ऐड कर सकते हैं लास्ट पे सिंपली, ठीक है। मतलब ये कि एक्स ट्रेन की शेप में प्लस वन ऐड कर दिया कॉमा के साथ, यानी कि एक शेप में एक आर्गुमेंट ऐड कर दिया। So we did that. Now we will normalise the data by 255, जो मैंने आपको पहले बता दिया, नॉर्मलाइज हो गया। अब हमने क्या करना है, अब हमने उसकी शेप चेक की, सेम वही आ रही है जो हमने पहले शेप लगा दी थी। Now we will also convert that normalization into a float number. क्यों? क्योंकि वो पॉइंट्स में वैल्यूज हैं, एक से जीरो से एक तक जब जाना है पॉइंट्स में वैल्यू है ना। So you need to be careful कि ये पॉइंट में फ्लोट नंबर की वैल्यूज हैं। जब हम इसको फ्लोट में कन्वर्ट करते हैं then we can look into the data कि वो कैसा दिखता है। ये जो कोड है सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि before normalisation and after normalisation कैसा डेटा दिखता है। ये बिफोर नॉर्मलाइजेशन था, ठीक है, और ये आफ्टर का है। But I will do something कि इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। Yes, now you can see the same data. Float number में जीरो आ रहा है तो उसको जरा इग्नोर करें, लेकिन आप देखें जो वैल्यूज आपकी 255 समथिंग में थी ना, वो पॉइंट पॉइंट में आ गई हैं। यहाँ पे गौर करें अगर, क्योंकि हमने पूरी की पूरी इमेज को फ्लोट में कन्वर्ट किया, इस वजह से ये भी पॉइंट जीरो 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 आ रही है, but on the other side आपका पाँच लिखा हुआ वैसे ही है अभी भी। अगर आप बहुत अच्छे तरीके से गौर करें, यहाँ पे अगर मैं आउटलाइन इसकी बनाऊं तो ये आप चेक करें, समथिंग लाइक दिस। तो यहाँ पे ये नॉर्मलाइज करने का फायदा ये है, कंप्यूटेशन टाइम आपका कम लगेगा। स्केलिंग हो चुकी है। स्केलिंग क्यों करते हैं, सेम वही प्रोसीजर है यहाँ पे भी, आपके डेटा को एक स्केल में लाने के लिए। ओके जी, अब हम मॉडल बिल्ड करने वाले हैं एट दी एंड। ये पहली चीजें सीखना क्यों जरूरी है, these were the steps for data pre processing. Images का डेटा इस तरीके से प्री प्रोसेस होता है। यहाँ पे आपके एक टर्म बता दूं अगर आप थक नहीं गए, क्योंकि अक्सर चेहरे मुझे मुरझाए हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पे एक चीज मैं आपको बता देता हूं, डेटा ऑगमेंटेशन क्या होती है। सिंपल सी बात है, अक्सर कहा था आपने अपनी तस्वीरों को रोटेट किया होगा 90 के एंगल पे, कभी आपने फ्लिप की होंगी ऐसे, कभी आपने ऊपर से हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल फ्लिप मारा होगा, ठीक है। अगर आप ये साठ हजार इमेजेस को फ्लिप हॉरिजॉन्टल कर लें, ये डेटा ऑगमेंट हो गया है अनदर सिक्सटी थाउजेंड इमेजेस का। And this is the technique to increase the data. और ये यूजेबल डेटा है। रिसर्च ने प्रूव किया है कि आप इस तरीके से ज्यादा एक्यूरेसी लेके आ सकते हैं। उसको हॉरिजॉन्टली आपने फ्लिप किया, सिक्सटी थाउजेंड ऐड हो गई, वर्टिकली कर दो एक दफा, आपके पास और इमेजेस ऐड हो गई। सो एक डेटा को रोटेट करना, 90 के एंगल पे कर लो आप रोटेट, वो भी इमेजेस हैं, 180 पे कर दो, वो दोबारा से जारी बात है फ्लिप हो गया काम, तो 360 वगैरह पे करो। तो ये आपके पास चार या पांच पॉसिबिलिटीज बेसिकली बनती हैं आपके डेटा को रीजनरेट करके ऑगमेंट करने की। और ये बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक है जब आप इमेज एनालिसिस पे काम करते हैं। डेटा कम होता है, एट द एंड आपके पास डेटा ऑगमेंटेशन की टेक्निक काम आती है। और आपको क्या लगता है कि ये साइंस काम करती है डेटा ऑगमेंटेशन की कि नहीं करेगी? हाँ जी, डेटा ऑगमेंटेशन की टेक्निक काम करेगी। आप पिक्सल्स को माइंड में रखें, अगर आपने तस्वीर को रोटेट कर दिया, पिक्सल्स की वैल्यू चेंज नहीं हो जानी वहां वहां पे जहां जहां पे थी, रहना वो छह ही है, लेबल भी उसका छह ही रहना है, लेकिन लिखा हुआ इस तरीके से आएगा वो। समझ रहे हैं बात को? रोला कहाँ बन सकता है फिर? दिमाग पे जोर डालें थोड़ा सा, एक जगह पे फिर मसला भी बनेगा। छह और नौ में फर्क करना मुश्किल हो जाएगा एक स्टेप पे, क्योंकि जब आप उसको रोटेट करेंगे तो वो सिक्स या नाइन के अंदर फिर अच्छे तरीके से फाइंड आउट नहीं कर पाएगा, ठीक है। और यही वजह है कि अक्सर औकात जब ऐसे फिगर्स को दिया जाता है हैंड राइटिंग के दौरान, तो आप बाकियों की सीक्वेंस को भी देखते हैं कि ये किस सीक्वेंस में जा रहा है, ठीक है। So then you will identify, वहां पे फिर आपके मेमोरी का चक्कर आ जाता है, जिसकी वजह से आपके आर एन एन के एल्गोरिथम जो है वो आगे मूव करते हैं। So by the way for now हम इसको बनाते हैं अब। ओके जी, <clears throat> सबसे पहले आपने TensorFlow को इंपोर्ट कर लिया, फिर आपने केरास की लाइब्रेरी से लेयर्स ले आए। क्योंकि मुबीन ने पहले दिन क्वेश्चन किया था तो मैंने ये नेचर ही बना लिया, अब इनपुट लेयर को सेपरेट ही बनाना है, ठीक है। और ये हमने ग्रे स्केल की इमेज को रखा है ताकि हम वन की वैल्यू दें उसे। Input layers is equal to layers dot input, shape हमने दे दी अट्ठाईस बाय अट्ठाईस by one. That is why we have to change the shape, otherwise इसने रीड ही नहीं करनी थी। अगर थ्री होता तो ये कलर होती ना, तो ये मिसिंग थी वैल्यू, हमने वो दे दी। Then model is equal to df Keras sequential, वही सेम चीज, इनपुट लेयर पहली आ गई हमारी, पहली हमारी इनपुट लेयर आ गई, ठीक है। देन हमने लेयर को कॉन टू डी यानी कि कन्वोल्यूशनल, कन्वोल्यूशनल लेयर को हिडन लेयर के अंदर डाला, और यही फर्क है आम एल्गोरिथम में और Convolutional Neural Network के अंदर कि आपकी हिडन लेयर्स के अंदर चेंजेस आती हैं, ठीक है। कैसे आती हैं अब हम देखते हैं उसको। हमने पहली डाली लेयर कॉन टू डी, ठीक है, और यहाँ पे फिल्टर्स हमने लगा दिए टेन, वो वाली विंडोज, ठीक है। Filters is the number of filters we want to apply, यानी कि कितनी दफा वो विंडोज गुजारनी है, कितना साइज होगा उसका, ठीक है। हम कहते हैं कि दस दफा गुजारनी है वो विंडो, और उसका साइज होना चाहिए थ्री बाय थ्री का। वो मैट्रिक्स ने हमने बनाया था जो, समझ आ रही बात? फिल्टर्स हमने वो वाली बात बोल दी, कितनी दफा होंगे, और थ्री बाय थ्री का हमने साइज कर दिया, एक्टिवेशन फंक्शन रेल्यू कर दिया, ठीक है। तो ये एक लेयर बन गई। कॉन टू डी क्यों बोला है? क्योंकि जाहिर बात है Convolutional Neural Network है, ये इसके अंदर हम यूज कर रहे हैं, तो इस वजह से हम ये कॉन टू डी यहाँ पे लिखेंगे। सेकेंड लेयर, अब हमारे पास एक और लेयर आप बना सकते हैं कॉन्व टू डी की, सेम वही फिल्टर नंबर के साथ भी बना सकते हैं, सिंगल भी बना सकते हैं। ये वही हिडन लेयर है, ज्यादा बनानी ज्यादा बना दे, कम बनानी कम बना दे, इट्स अप टू यू, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता एक्यूरेसी को इंप्रूव करती है, ठीक है। तो अगर दोबारा से आप वो लेयर ऐड करना चाहें यू कैन ऐड दैट, अगर आप नहीं करना चाहते तो इसको निकाल भी सकते हैं। But after adding that layer, अगर आप एक और लेयर भी ऐड कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, उनको पूल करेंगे, लेयर को पूल करना है। एक पहली लेयर थी आपकी, एक आपने डॉट वेक्टर के बाद लेयर बनाई, ठीक है, उन दोनों को फिर पूल कर रहे हैं आप। पूल करने के बाद आपने दोबारा से ये प्रोसीजर चलाना है, you can do the same thing again, और दोबारा से आप पूल कर लेंगे। तो ये पूलिंग का प्रोसेस अगर आप ज्यादा से ज्यादा देर करते जाएंगे तो एट द एंड आपके इमेजेस की डायमेंशंस कम होती जाएगी। I will show you now in model summary कि ये कैसे काम करता है। एट द एंड हमने लेयर्स को फ्लैटन करना है। फ्लैटन की तो समझ आ गई ना कैसे करते हैं हम, सारे मैट्रिक्स को उठा के एक वेक्टर में हमने चेंज कर देना, ठीक है, तो वो एक वैल्यू आ जाएगी। हमारा मकसद एट द एंड भला क्या है, एक पिक्चर के पिक्सल में से वैल्यूज निकालनी। वो वैल्यूज होती हैं मैट्रिक्स की फॉर्म में, कॉलम्स की फॉर्म में, जो बचपन में हमने मैथमेटिक्स में पढ़े होंगे। उनको हमने कन्वर्ट करना है एक फ्लैट लेयर के अंदर, लेकिन इस तरीके से करना है कि हर पिक्सल की वर्थ ऐड हो उसमें। यानी कि अगर मैं एक नाइन लिखे हुए इमेज की ये वाली लेयर बनाता हूं और उसमें से विंडो गुजार के एक डॉट वेक्टर बनाता हूं, तो हर इमेज के अंदर जो हर पिक्सल है उसकी वैल्यू बेशक जीरो है, वो उसके अंदर उसका वेट आए, वो काउंट हो, ठीक है। फिर हमने पूल करना है। अगर हमारे पास दस से ज्यादा फिल्टर्स हैं तो हमारे पास डॉट वेक्टर्स बहुत ज्यादा बन जाएंगे, तीन चार हैं तब भी ज्यादा बन जाएंगे। तो we have to pool all of those dot vectors. वो जो किनारों की मैं बात कर रहा था, ठीक है, वो ऊपर वाला, नीचे वाला, साइड वाला, इधर वाला, वो सारी वैल्यूज को हमने पूल करके फिर हमने उसे करना फ्लैटन कि ठीक है जी हमारे पास डॉट वेक्टर आ गया, पूल कर लिया हमने सारी के सारे वेक्टर मैट्रिक्स को। Now we have to flatten that into a simple linear vector. Vector के अंदर हमने कन्वर्ट करना है। वेक्टर क्या है? एक लीनियर इक्वेशन या आपके पास एक वैल्यू, ठीक है। जैसे आप वैल्यू के अंदर कन्वर्ट करते हैं, एट द एंड आप सॉफ्ट मैक्स के थ्रू उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं। अगर आपके दस न्यूरॉन एंड वाली लेयर में है तो आप एक्टिवेशन फंक्शन कौन सा यूज करेंगे? सॉफ्ट मैक्स। ये दस मैंने क्यों लिखा है, कोई बता सकता है? बड़ा आसान सा सवाल है।
टेन डिजिट्स होते हैं ना स्टार्ट में, zero one two three four five six seven eight nine, दस हो गए ना टोटल डिजिट, जीरो और नौ, तो इस वजह से हमने दस लिखा है। हम इसको ट्रेन करते हैं, ट्रेन करने के बाद ये हमारे पास मॉडल बन गया। अभी समझ आ गई मॉडल की। अब इसकी मैं समरी आपको दिखाता हूं और भी क्लियर हो जाएगा। This is model summary. हमने यहाँ पे कॉन्वोल्यूशनल टू डी यूज की, उसके बाद हमारे पास कुछ इस तरीके से शेप आ गई आपके पूरी वैल्यू की, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल छब्बीस बाई छब्बीस होगी इमेज का साइज, ठीक है, चौबीस बाई चौबीस हो गया, बारह बाई बारह हो गया। फिर उसके बाद आगे भी हम उसको डिवाइड कर रहे हैं, दस बाय दस, आठ बाय आठ, चार बाय चार, at the end flatten layer में एक सौ साठ। तो वो जो ट्वेंटी एट बाई ट्वेंटी की वैल्यूज थी वो रिड्यूस करते गए, हम छोटे मैट्रिक्स में लेके आते गए। जितनी हिडन लेयर्स आप यूज करेंगे वो डॉट प्रोडक्ट बना बना के बना बना के बना बना के छोटे मैट्रिक्स के अंदर उसे कन्वर्ट कर देगी, लेकिन इंफॉर्मेशन रिटेन रहेगी पहले ही मैट्रिक्स की, ठीक है। एट द एंड आपके पास डेंस लेयर दस में से कोई एक वैल्यू आपको पकड़ा देती है, ठीक है। सो टोटल पैरामीटर्स जो आप यूज किए हैं, फॉर एग्जांपल पैरामीटर्स क्या हैं इसके अंदर जितनी भी आपने प्रोसेसिंग की है बेसिकली, इसको हम डिटेल में देखते हैं। एंड देन हमारे पास ट्रेनेबल पैरामीटर्स कितने, टोटल कितने थे, ट्रेनेबल कितने थे, and at the end non trainable, यानी कि कौन सी चीज हम मिस कर गए हैं यहाँ पे। तो हमने कोई भी मिस नहीं की, जितने पैरामीटर्स हमारे पास थे मैट्रिक्स के उतने हमने यूज किए एंड एट द एंड सभी को यूज किया। तो ये काम है जी आपकी लेयर्स का, और इस तरीके से आपकी लेयर्स आगे चलती हैं। अब यहाँ पे ये जो कॉन्वोल्यूशनल टू डी लेयर है, ये CNN की ये खासियत है कि मैट्रिक्स को कन्वर्ट करती है, और इसके अंदर पूलिंग लेयर क्या करती है, इन दोनों को पूल करती है, ठीक है, चेक करती है कि क्या चल रहा है इसमें, और उन दोनों के रिजल्ट को पूल कर देती है। फिर एट द एंड दोबारा से आप दो यूज करेंगे फिर पूल हो जाएगी। तो अगर आप ये तीन लेयर जो मैंने एक्स्ट्रा यूज किए वो ना यूज करेंगे तो डायरेक्टली आपका चौबीस पंद्रह सोलह से फिर नीचे जीरो पे आ जाएगा वो matrix. So this is how you do the model summary. और आपके पास तीन किस्म की लेयर्स होती हैं, उसमें हम ये चीजें यूटिलाइज करते हैं। मॉडल बना लिया, उसको फिर आपने करना होता है ट्रेन, कंपाइल भी करना होता है, सॉरी। कंपाइल के अंदर आप एडम ऑप्टिमाइजर यूज करेंगे और आपके पास लॉस के अंदर स्पार्स कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी भी होता है और कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी भी होता है, जो हमने पिछली इमेज क्लासिफिकेशन नहीं, क्लासिफिकेशन के अंदर यहाँ पे यूज किया था।
ये, ठीक है। तो ये लॉस की टाइप्स हैं, we will see that in details जब हम ये कंस्ट्रक्ट करना सीख जाएंगे। और हमारे पास एडम ऑप्टिमाइजर क्यों है, ये बार बार क्यों आ रहा है, इसके बारे में भी डिटेल में पढ़ेंगे। बट फॉर नाउ ये हमारा लॉस की वैल्यू है, एक मैट्रिक है, ये हमारा ऑप्टिमाइजर है। लॉस और ऑप्टिमाइजर का आपको पता है कि जब वापस जाता है तो करेक्ट करता रहता है और चीज़ों को हमारे सामने ले आता है। इसको हमने रन किया एंड देन पांच इपॉक्स रन किए। भाई सारी बात है, साठ हज़ार इमेजेस का डेटा है तो पांच इपॉक्स भी बड़ी बात है, टाइम से रन हो जाए, otherwise it takes a lot of time. और बैच साइज का आपको मैंने बताया था, वैलिडेशन स्प्लिट क्या है, पॉइंट टू परसेंट, यानी कि ट्रेनिंग के दौरान जो हमारा डेटा सेट चेक हो रहा है, ठीक है। फिर हमने एवेल्युएट किया मॉडल को, हमारे पास टेस्ट लॉस और टेस्ट एक्यूरेसी यहाँ पे आ गई। And then at the end आप मॉडल को सेव कर सकते हैं एच फाइव फाइल में। This is a kind of data file जो आपकी CNN के नेटवर्क को सेव रखती है। आप अगर इसको सेव कर लें तो मॉडल डॉट लोड के बा-, बाद आप इसको एज इट इज यूज भी कर सकते हैं। So always do it whenever you are making a model, ताकि अगर कोई आप ट्रेन कर रहे हैं किसी चीज़ को तो वो मेमोरी में ना रहे बल्कि हार्ड डिस्क में भी सेव हो जाए, ताकि आप फ्यूचर में उसे चेक कर सकें। So that's the best practice to use this. फिर जाहिर बात है आप इसको लोड करके फर्दर अपने मॉडल को चेक कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ट्राई कर रहा था, कुछ एरर्स आई हैं, we will discuss in a minute. लेकिन यहाँ पे अब तीन चार क्वेश्चंस हैं आपके माइंड में, आई नो दैट। पहला क्वेश्चन ये है कि पूलिंग क्या होती है, ऐसे ही है। दूसरा क्वेश्चन आपका ये है कि एक तो होगी हमारी विंडो, कर्नल का साइज, ये फिल्टर्स क्या होते हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन आपका ये होगा, हमने कॉन्वोल्यूशनल और पूलिंग ये दोनों लेयर्स क्यों यूज की और कॉन टू डी के दो लेयर्स क्यों यूज की, ठीक है। ये क्वेश्चन मेरे भी माइंड में आए और मैंने जानबूझ के इन्हें यहाँ पे भी रखा है और इसी वजह से आपके पूछने से पहले मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ। रीज़न ये है कि CNN इतना आसान एल्गोरिथम नहीं है जितनी जल्दी मैं आपको बता गया हूँ, डेढ़ दो घंटे के अंदर, डेढ़ घंटे के अंदर तकरीबन। This is still there are a lot of things जो हमने अभी लर्न करनी, ठीक है। सो स्टे विद मी। यहाँ पे हम छोटी सी एक ब्रेक लेते हैं और इसके अगले पार्ट में मैं आपको बताता हूँ कि कौन से कॉन्सेप्ट्स आपने देखने हैं बाकायदा। अब दोबारा से हमने CNN पढ़ना है, तुसी कहना है पागल हो गया, नहीं मैं पागल नहीं हूँ ना आप लोग पागल हैं। अब आपको पढ़ने का मजा आना है कि CNN क्या है। And this is the nice practice कि एक दफा करो, चेक तो करो ना क्या है, बाद में दोबारा से देखो। यार वही मिसाल, ਜਿਹੜੇ ਨਾਈਆਂ ਕੋਲ ਬੱਚੇ ਛੱਡੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿਹੜਾ ਕਟਿੰਗ ਕਰਨਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਹਿਲੇ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਿ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਬਾਲ ਕੱਟ ਰਹੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੰਨ ਲਾਹਣਗੇ, ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਕਟਿੰਗ ਸਿੱਖਣਗੇ। सो ਕੰਨ ਲਾਹਣਗੇ के मुराद ये है कि आप पहले खुद से प्रैक्टिस करें, फिर इस पे हम न्यूरल नेटवर्क एक ट्रेन करेंगे, एक नोटबुक मैं आपको दूंगा, आप चला के देखेंगे। Then we will be looking into the details के CNN की डिटेल्स क्या हैं और बेबहा डिटेल्स हैं, ठीक है। Let's take a break.